श्री गणिशाय नमहा अपने भागय को जैसा चाहें वैसा लिखना अपने हाथ की बात है यदि आत्मनर्बर हो जाएं जैसा होना चाहते हैं उसके अनुरूप अपनी योग्यताएं बनाने में प्रवर्थ हो जाएं तो विध्यता का विवेश होकर आपकी मनमर्जी का भाग लिखना ही पड़ेगा नमश्कार मैं हूं मुहित कमल श्रीमाली आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं मेरे चैनल में और आज के राशीफल के नए एपिसोड में आज मैं सबसे पहले उन सभी को बढ़ाई एवं शुबकामनाय देना चाहता हूं जिनका आज जनम दि में मंगल गुरू और केतू धनू राशी में विराजमान है शनी मकर राशी में विराजमान है वहीं पे बुद्ध और सूर्य कुम राशी में तथा शुक्र मीन राशी में आज के दिन स्थित रहेंगे आज चंद्रमा मकर राशी में विराजमाने जिसके चलते आज के दिन शुपफल प्राप्त करने वाली राशियां है मितुन राशी करक राशी तुला राशी व्रश्चिक राशी और मीन राशी इन ग्रेश सिद्धी के संदर्व में जानते हैं कैसे बीतने वाला है आपके लिए मेरे लिए और हम सब के लिए 22 फरवरी का राशिफल शुरुआत कर प्राशी से दशंभाव में चंद्रमा विच्रंट कर रहे हैं आपके लिए आज के दिन बहुती बढ़िया रहने वाला है आपके प्रेम जीवन में आपके प्रियर से आपके संबंद बहुती बढ़िया बनेंगे और आपके प्रेम की व्रद्धी होने से हर्श होगा यदि आ आप शादी शुदा है तो दामपते जीवन में तनाव रहेगा और संतान के लिए आपको चिंता बनी रहेगी भागय का साथ मिलेगा लेकिन परिवार के दबाव में आपको कुछ निरने बदलने पड़ सकते हैं काम के सिलसले में दिन अच्छा रहेगा और परिवार का माहौ भी बहुती जादा अच्छा और खुशहाल रहेगा आपका स्वास्तिया बढ़िया होगा वहीं पे बिमारी से निजात आज के दिन आपको प्राप्त होगा आप आज के दिन अपने परिवार वालों के साथ बिताएंगे वहीं परिवार में सुख शांती इसका इहसास आज करने वाले आपके अगेंस में जा सकते हैं आपके खिलाफ शडियंतर रच सकते हैं इसलिए सावधान रहें जब आपकुछ अच्छा करते हैं तो उसके साथ में निश्चित सी बात है कि आसपास वाले लोगों को जलसी फील होगी और ग्रिणा का सुभाव आएगा उनमें तो ऐसी चीज़ जब होती है जो आपसे बहुत जादा प्यार करते हैं उनके बीच में तो आप यह देखेंगे नहीं पर जो आपके साथ में कॉमपेटिशन में आपसे कंपीट जो कर रहे हैं उनके अंदर ये सुभाव जरूर देखने को मिलेगा और वहीं पे कुछ ना बचा जा रहा होगा आप आज किसी नए काम की शुरुआत कर सकते यातर पर जाने के लिए आज का दिन बहुत ही जादा शुभ है कोई खुशकबरी मिल सकती है महीं पे जिससे आपके परिवार में बहुत ही खुशी की लहर दोड़ेगी आज के लिए आपका लगी रंग है बलू और आपका लखी नंबर है नंबर 9 बात करते हैं व्रशव राशी की तो आज आपकी राशी से नवंभाव में चंद्रमा विच्छन कर रहे हैं आप आज के दिन के लिए कुछ खास प्लान बनाकर रखेंगे जिससे आपकी इंकम में और जादा बढ़ोतरी देखने को मिलेगी इसाफा देखने क्यों मिलेगा और आपको अपने लोगों से मिलने का मौका भी मिलेगा प्रेम जो है आपके दामपती जीवन का आज आधार बनेगा और आपके जीवनसाथी को आपको बहुत जादा सुख मिलेगा दामपते जीवन में जीवन साथ ही अपने मन की बातें खुल कर एक दूसरे से कर पाएंगे जिससे कोई भी जो भी मन मुटाव था वो भी अपने अब दूर हो जाएगा वहीं पे बहुत ही अच्छे तरीके से एक दूसरे को समझने में आसानी होगी काम के सिलसले में उतार चड़ाव हो सकता है आज के दिन महीं पे काम के सिलसले में आपकी तेज बुद्धी आपको बहुत काम आएगी आपको कामों में चुटकियों में आसान बना देगी और महीं पे आज कोई प्रॉपटी खरीच सकते हैं की दिन अगर कोई प्रापटी प्लान कर रहे थे तो उसका एडवांस पेमेंट भी आज की दिन आप दे सकते हैं परिवार में सुख शांती रहे कि महीं पे प्रेम जीवन में आज तनाव भड़ेगा और अपने प्रियर से आपके जगड़े की संभावना बहुती जादा प्र आज का दिन आपको अपने स्वास्ते के अंदर बहुत ज़्यादा कमजोरी देखने को मिलेगी वहीं पर आपके चिंताइं बढ़ेगी और आपके खर्च भी बढ़ेंगे आज आपको अपने खर्चों पर लगाम लगानी पड़ेगी क्योंकि आज का दिन बहुत भी आ सकती आचानक से कोई सामने पेमिंट देना हो सकता है जिसके लिए आप पाएं कि आज के दिन आप आर्थिक तरीके से स्टैंड पॉइंट पे अच्छे से नहीं खड़े हो पाएंगे मांसिक तनाव भी रहेगा टेंशन बहुत जादा बड़ी रहेगी महीं पर स्वास् सुल खर्ची थी वो इतनी जादा हो कैसे गई खर्च करने के बाद में आप यह सोचना शुरू करेंगे जो चीज के लिए आपको रुपे चाहिए थे जो आपकी बेसिक नेसेसिटी इस ती उसके लिए जो रुपे चाहिए थे वो तो आपने अपने आश्वाराम पे साथी से ना समझी के कारण कोई लडाई भी हो सकती है बचपने के कारण आज के दिन कोई लडाई देखने को पड़ सकती है आपके साथ काम करने वाले आज आपके विरुद शडियंतर रच सकते हैं इसलिए सावधान रहना आपके लिए सबसे पहला पॉइंट है परिवार करके अपनी यात्रा करेंगे पूरी और उसके अंदर जो रिजल्ट है उस यात्रा का वो भी सही नहीं मिलेगा तो ओवराल यात्रा आज के दिन बहुती जादा कश्प रद हो जाती है आज के लिए आपका लखी की जादा अच्छे से पूरे होते नजर आएंगे परिवार का महल भी बढ़िया बनेगा और लोगों से बात होगी और उनके मन की बात जानने को मिलेगी क्या सूचते हैं क्या समझते हैं वो हमारे पारे में वो जानने को मिलेगी यात्राओं में आज के दिन आपको समस्या देखनी पड़ सकती है महीं पे धन के मामले में दिन बहुत ही जादा अच्छा बहतर रहने वाला है स्वास् अभी रिलेशन में हैं उनके लिए नेक्स स्टेप लेना अपनी रिलेशन्शिप में वह और ज्यादा आज के दिन शुब साबित हो सकता है कि आप किसी को प्रपोस करना चाते हैं किनी कि पास में रिष्टा भीजना चाते हैं तो वह भी बहुत ही जादा अच्छा रहेगा ब कि अपने परिवार के पास में जब जाएंगे तो घर वाले भी बहुत जादा खुश हो जाएंगे ऐसे रिष्टे को देख करके आज यहीं पर अचानक से आपके काम में कोई अच्छी खबर सुनने को मिल सकती है आपको अच्छे काम का फल भी मिलेगा वहीं पर आप थोड इसली जब काम करेंगे तो आसपास वाले जहां पर कोई नॉमल सी स्पोर्ट्स अक्टिविटी अगर आप मान लीजे बच्चों के साथ में खेल रहें और बहुत ही जादा कॉम्पिटेटिव अगर आप अचानक से टरन हो जाएंगे तो आपको वहां पर बहुत ही जादा अच्छी सक्सेस में मिलेगी पर जो एंटर्टेन्मेंट का माहौल है वो खतम हो जाएगा तो बेसिकली देखा जाए तो दोधारी तलवार है एक तरीके से आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे महीं पर दूसरी जगे आप एंटर्टेन्मेंट किलर भी बन जाएगी जहां आज की दिन बस एक बाट से अपने को रोकना है खुद को अपने आपको रोकना है किसी से भी बुरा बरताव नहीं करना है ना ही कुछ बुरा बोलना है व्यापार के मामले में आजके दिन जबरदस्त रहने वाला है बहुती अच्छी इंकम दिख रही है आपके लिए वहीं पे दूर की यात्रा करने का मौका भी आज के दिन आपको मिलेगा आपके व्यापार को बढ़ाने में आपकी मदद भी ये करेगी यात्रा आज आपको अच्छे नतीजे मिलेंगे जीवन साधी से लाब होगा वहीं पे दामपती जीवन में उतार चड़ाव लगातार देखने को मिलता रहेगा पर इसके बावजूद भी आपके लिए दिन दामपती जीवन के लिए भी बात की जाए दामपती सुक के लिए भी बात की जाए तो बहुत ही अच्छा रहेगा आज के लिए आपका लगी रंग है परपल और आपका लगी नमबर है नमबर थरी अब बात करते हैं सिंग राशी की तो आज आपकी राशी से शष्टमभाव में चंद्रमा विचरन कर रहे हैं आज आपको आपके दामपती जीवन में अच्छे नतीजे मिलेंगे वहीं पे एक दूसरे से प्यार जताने का मौका मिलेगा रिष्टे में प्रेम बढ़ेगा व्यापार के लिए दिन बहुती जादा बढ़िया रहने वाला है पर लगातार चैलेंजिस पर चैलेंजिस आज आज आपको देखने को मिलते रहेंगे पर उस चीज को सही तरीके से नापना तोलना उसको परकना आपको पड़ेगा कहीं ऐसा ना हो कि कोई स्काम हो जिसकी वज़े से आपके रुपे भी लग जाया और आपको वापस रिटर्न में कुछ आए भी नहीं यदि नौकरी करते हैं तो आज का दिन आपके लिए बहुती अच्छा बना हुआ है हर जगे प्रशंसा मिलेगी पर जब प्रशंसा मिलेगी है वहीं पर आपके जो कलीक्स हैं आपकी जो कंप्यूटिशन में खड़े हैं वो आपके अगेंस्ट हो सकते हैं आपके अगेंस् जीवन में निराशा भी आज के दिन हाथ लगेगी हो सकता है कि आपने अपने प्रेमी को या प्रेमिका को जो दर्शाना चाहा था जो बोलना चाहा था वह सही तरीके से बोलनी पाएं उसकी वज़े से सामने से जो हैं आपके पार्टनर वह आप से गुस्ता हो गए या तो प कि अब बात करते हैं कन्या राशी की तो आज आपकी राशी से पंचंभाव में चंद्रमा विच्छन कर रहे हैं प्रेम जीवन सुखत बना रहे हैं वहीं पर आज आपके प्रेम संबंद बन सकते हैं हो सकता है जो अभी तक अविवाहित थे उनका विवाह हो जाए जो खर्च बढ़ सकते हैं वहीं पे आपको कोई पैत्रिक संपती यानि की पैरेंटल प्रॉपर्टी भी प्राप्त हो सकती है। इनकी संभावना बन रही है तो दूसरी और आपके पिताजी का स्वास्थे भी इस दौरान काफी खराब हो सकता है। बहुत ही जादा सीरियस तरीके से उनको इलाज की जरुरत पर सकती है। तो अगर यह हो चुका है तो इसके लिए आपको अपने फाइनसे इन और लाने पड़ेंगे और अगर अभी तक ऐसा नहीं हुआ है तो बहुत जल्दी सावधान हो जाईए। क्योंकि ऐसा कुछ ना कुछ अब घटने वाला है आपके साथ में। जो कानून के विरुध होते हैं जो प्रशासन की और से गलत काम करते हैं उनके नजर यह से गलत काम करते हैं तो आज के दिन उनको पनिश्मेंट भी मिल सकता है। तो फिर कोई बहुत ही जादा भारी फाइन भी पे करना पड़ सकता है दांपती जीवन में कुछ समस्याइं आ सकती है आज के दिन महीं पर कुछ लोगों को इस दौरान इंटरनाशनल ट्रांसफर यानि की जो जॉब आप कर रहे हैं वहाँ पर आपको ऐसी ऑपरशनिटी मिल जाते ही एक बार जो स्ट्रगल होगी क्योंकि आने वाले जो दिन हैं आपके लिए वह थोड़े स्ट्रगल के हैं अगर सही से देखा जाये तो 29 मार्च तक लगातार आपके लिए स्ट्रगल का पीरियड है पर जैसी 29 मार्च आपके लिए निकल जाती है उसके बाद में के लेकर आपके अंदर भाव जाक सकता है इसलिए खुद को स्ट्रेश्ट साबित करने के लिए आप बढ़ चड़कर बातें करेंगे जो नहीं किया है वह भी बोलेंगे एक रुपे की चीज को दस रुपे का बताएंगे जो मेहनत करते हैं उसको बहुत साथा बड़ा चड़ा के बताएंगे जिससे परिवार का वातावरन भी खराब हो सकता है इन बातों को ध्यान में रखते वे अपने दिन को गुजारिएगा और हमेशा याद रखिएगा काम अपने आप बोलता है इनसान को बज़ताने की जरुरत नहीं है कि वह कैसा है कितना आपको छोटा बनाते हैं इस बात को ध्यान में रखिएगा आज के लिए आपका लगी रंग है ब्लैक और आपका लगी नमबर है नमबर सेवन अब बात करते हैं तुला राशी की तो आज आपकी राशी से चतुरतभाव में चंद्रमा विच्रन कर रहे हैं आज आपका दि एंटिहःन्मेंट के जो काम होते हैं इसमें आज अपना धन खर्च करेंगे हो सकता है किसी पार्टी में बिना बात के बिना किसी माहौल के पार्टी करना चाते हैं बिना किसी घर वालों के साथ में कहीं ऐसी एक्सपेंसिव जगे पर जाना चाते हैं जिससे की मतलब raciorn न प्लान बशाइटमेंट हो जाएगा और या तो फिर उक्साइटमेंट के कारने आप बहुत भड़ा प्लान बनाना चालू करेंगा जब आसपास वाले उस प्लान में सहमती नहीं देंगे तो बहुत ही जादा गुस्ता आएगा और अचानक से खुद अकेले निकलने की कोशिश कर लेंगे तो ऐसी चीजों से आज खुद को रोकना है आज के दिन और एक बात पर ध्यान रखनी है सुनी सुनाई बातों की जगे खुद पर भरोसा करें तो आपके में कुछ बोला है इसने उसके बारे में कुछ बोला है मुझे ये सुनने में आया है ये जो चीज़ें इन सब को छोड़ दीजे जो खुद ने देखा है जो खुद ने देखा है जो खुद ने एहसास किया है जो दूसरे के साथ में उट बैट करके जो आपने उनकी इस देखी हैं उस पे जादा भरोसा कीजेगा नहीं तो बिना बाद कोई दूसरे का नाम को लालचन लगाने के चक्र में आप एक बहुती अच्छे कनेक्शन से बहुती अच्छे इंसान से अपना कनेक्शन तोड़ सकते हैं अज़ जल्द बाजी और उतावले पंसे कोई भी महत्वपून निर्ने लेने से खुद को रोकना है नहीं तो नुकसान भी मिलेगा और बिना बाद मूर भी खराब होगा बने बनाए काम में भी आज बादा आ सकती है चालेंजिस लगातार फेस करने पड़ सकते हैं यात्रा करते समय आराम से पेशिंटली यात्रा करने की जरूरत है वहहन वहीं पे साफधानी से चलाने की ज़रूरत है अगर वहता ही धियान से चलाए अगर खुद नहीं चलाते है ड्राइवर चलाता है या तो फर कोई दोस्त के साथ में जारहा है तो उन्हें भी बूलिईगा कि ध्यान से चलाय काड़ी को क्योंकि आप अंचेले नहीं है ज यह बहुती जादा गंभीर विशय है इस बात को सोचिएगा समझिएगा और थोड़ा अपने आपको वड़ा बने अपनी मांसिक्ता के अंदर थोड़ी और जादा सीरियसनेस लाईए क्योंकि गाड़ी कितनी भी अच्छी हो सड़कें तो वही है उस सड़क पे हम अकेले नह जाड़ सकती है इस बात को समझिए और इस कारण सावधानी से गाड़ी चलाने का प्रण लीजिए घरेलू विवाद आपको परेशानी का कारण आज बन सकते हैं इसलिए संबंदों को बचाने के लिए आपको लगातार प्रयास करते रहने चाहिए सामनेवाले को लगातार impress करने की कोशिश करते रहना चाहिए आपको आज के लिए आपका लखी रंग है मजेंटा और आपका लखी नंबर है नंबर सिक्स तो अब बात करते हैं व्रश्चिक राशी की तो आज आपकी राशी से तित्य भाव में चंद्रमा विच्रंट कर रहे हैं आज आपका स्वास्ति उत्तम रहने वाला है और आप आज बहुती जादा अच्छे तरीके से धनलाब भी देखेंगे आपको आज के दिन किसी को दिया हुआ या आपका फसा हुआ धन अपने आप प्राप्त हो सकता है सामने से इंसान चलके आ सकता है आपको देने के लिए आज आपको आपकी नई योजना जो है नई प्लानिंग जो है जो आपके बिजनस को लेके है या तो फिर आपके आपक कि अगेंस में जो लोग हैं वो आक्टिव हो जाएंगे आपको कुछ ना कुछ फासाने के लिए घर में कोई मांगलिक कार्य होगा या कोई नए सदस्या का आगमन आज के दिन हो सकता है हो सकता है घर में नई भावी आये नई बहु आये कोई नए रिष्टे बन जाए इन चीज़ों को लेकर के आज एक नए लाज कुछ ना कुछ हो सकत है जो आपको लगातार धन देता रहेगा और महीं पर आपकी आर्थिक सिद्रिख लगातार मजबूत करता रहेगा जो नौक्री करते हैं उनके लिए आज के दिन प्रमोशन के चांसर बन रहे इसके लिए आपके आपकी सिफारिश भी आज के दिन लगाई जा सकती है आज के लिए आपका लखी रंग है सफेद और आपका लखी नमब है नमब थ्री अब बात करते हैं धनूराशी की तो आज आपकी राशी से द्वितिय भाव में चंद्रमा विच्रन कर रहे हैं आज के दिन आपके लिए गजरने वाला है आज आपको कुछ चिंताएं खतम होती नजर आएंगी आपको समय के साथ बदलने की भी बहुत जादा जरूरत है कहीं पीछे कहीं पर अटके हुए हैं तो उस धारना को छोड़ करके अब जो मौडन धारना है जो मौडन तिंकिंग उसके साथ में सूचने बाते होंगी और प्यारे लंगे एक दूसरे के साथ में गुजारने को मिलेंगे नौकरी पेशार लोगों को मेहनत का फल आज जरूर मिलेगा महीं पे सेहत के नजरीये से समय आपके लिए आज का बहुती जादा शुब है आपको बहुती एनरजी मिलेगी मोटिवेशन मिल इसलिए निवेश करने से पहले कागजात को बहुती अच्छे से पढ़ ले ताकि सब कुछ आपके फेवर में हो कहीं ऐसा नहों कि सामने वाला आपको फसाने के चकर में आपके अच्छे समय को भी बुरा बनाने के चकर में आपका घाटा करवा दे और उसके लिए आपको जादा सावधान रहने की ज़रूरत है जहां पर अच्छा समय है तो अच्छे समय के अंदर यह जरूरी नहीं होता कि हर चीश से रिलाक्सेशन मिल जाए आसपास वाले एंवाइन्मेंट के अंदर जो वेरियेबल्स हैं वह भी लगातार काम करते रहते हैं इस बात को समझत की तो आज आपकी राशी से फर्स्ट हाउस में चंद्रमा विच्छन कर रहे हैं आज के दिन आपके लिए अच्छा साबित हो सकता है वहीं पर आपके द्वारा सोचा हुआ कोई बड़ा काम आज पूरा होता नजर आएगा भाईयों से भी मदद मिल सकती है पुरानी समस्य आज की दिन खतम होती नजर आ रही है आपका मूर पहले से और जादा बहतर होता नजर आएगा और जादा रिलाक्स आप नजर आएंगे आज आपके आफिस में होने वाले खास काम में थोड़ा बदलाव आज आपको देखना पड़ेगा उसके योग बन रहे हैं आपको ज यात्राओं में खर्चा हो सकता है वहीं पर परिवार के साथ यात्रा भी करने को मिल सकती है आज के लिए आपका लगी रंग है रेड और आपका लगी नमबर है नमबर नाइन तो अब बात करते हैं कुम राशी की तो आज आपकी इराशी से द्वादिश भाव में चंद्र को करना शुरू करो पर आज आपको पेशंट रखना चाहिए उस काम को आज के ना करें तो जादा बहतर रहेगा क्योंकि जल्दी का काम शैतान का होता है या आपने जरूर सुना होगा तो जल्द बाजी में कोई भी काम को करना नहीं चाहिए आपने बहुत अच्छे से प् परवा रहे रहे उस चीज़ को भी आज की दिन आपको सामना करना पड़ सकता है कोई ना कोई बिमारी या तो फिर असामानी रूप से आपका स्वास्तिय खराब हो सकता है इस बात को ध्यान में रखते वे अपने आपकी फिटनेस पर अपनी आक्टिविटी पर अपने खान पर आपको ध्यान रखना चाहिए इस बात की बहुत आशंका है कि कोई तीसरा आदमी किसी गलत इरादे से आपके संबंद से दखल अंदाजी कर सकता है पर आशंका है इसका मतलब यह नहीं है कि नहीं हो सकता जब भी कोई बुरी चीज़ हम सोचते हैं तो यह मानके चलिए कि नहीं हो सकती ऐसा हम समझ सकते हैं पर अगर हो गई तो उसके लिए क्या किया जाएगा तो पहले से प्लान A और प्लान B दोनों आप तयार रखिए कोई भी अगर ऐसा आसपास में से दिख रहा है जो आपके रिष्टों में आपके घर के अंदर फूट डालने की कोशिश कर रहा है तो पहले ही सावचेत हो जाएं और उनको देख करके पहले ही समझ जाएं कि एक इस तरीके का इंसान है और क्या करने के लिए आपकी जिन्दगी में आ रहा है इनी के चलते अगर आपके पार्टनर के बारे में कोई भी सूचना आपको उल्टी सीदी देता है कोई भी आपको गलत चीज़ें बताता है तो पहले उस बात की च्छान भीन कीजे उस बात को समझिए कि सामने वाला बोलना क्या चाता है और आप अपने लाइफ पार्टनर की बात नहीं कर रहें पर बिजनेस पार्टनर्स की भी बात कर रहें अपने लव इंटरेस्ट की भी बात कर रहें अपने मित्रों की भी बात कर रहें कहीं से भी ऐसा कुछ भी उल्टा सीधा सुनने को मिले तो सुनी सुनाई बातों पर तहीं आपको ध्यान नहीं देना है जो खुद ने देखा है जिस चीज पर भरोसा है उस पर अपनी गट फीलिंग पर जादा विश्वास कीजेगा आपको केवल अपनी ही भावनाओं पर भरोसा करना रचाईए होगा आज के दिन आज आपकी एक ऐसी स्थी का सामना करना पड़ सकता है जिसे आपके प्यार और प्रतिबदता की शक्ती का परेक्शन हो सकता है आपको कारियस्थान का परिवर्तन ऐसी जगे हो सकता है जिससे आप अंजान हो जो आपने आसतर कभी देखें निये काफी जगाओं पर गावन्मेंट एंप्लॉई जो हैं उनके लिए स्थिती जादा प्रबल है आज के तरफ हो सकता है आप ऐसे कोने कोचे में दे दिये जाएं ऐसे गाव में भेज दिये जाएं जिसका नाहीं आपने कभी नाम सुना है नाहीं कभी मैप पे देखा है पर आपको वहां पे भेज दिया गया हो सकता है पनिश्मेंट के तौर पे हो या हो सकता है आपकी पोटेंशिल को द राशी की यान की मीन राशी की तो आज आपकी राशी से एकादश भाव में चंद्रमा विचरन कर रहे हैं बिजनस संबंदी किसी मीटिंग में आपको मन मताबक मोड आने की संभावना है आप आज शांत पर बहुत ही जादा स्ट्रॉंग हैं अपने खुब सोच समझ कर फैसल जो हैं अगर आप नौकरी करते हैं तो बहुत ही जादा अच्छे से अपनी सेल्स कर पाएंगी जिससे के इंसेंटिव अच्छा हो जाए और वहीं पे जो लोग बिजनस करते हैं उनके लिए भी फुटफॉल आज के दिन अपने शोरूम में अपनी दुकान पर अपनी फैक कौन सी अनफेवरिबल है तो उसे देख करके आप अपने लिए फ्यूचर के लिए एक बहुत ही जादा अच्छे से स्ट्रीम चूज कर पाएंगे आपका कोई नए अफसर आज के दिन मिल सकते हैं सब वैद और असली होंगे अगर आप विवेकपून तरीके से निरने लें एक विशेश उपाय की तो आज का विशेश उपाय है पारिवारिक कले के निवारंट के लिए रात को सोते समय एक टुकड़ा देशी कपूर या एक चुटकी सिंदूर अपने सिरहने पर रखें या सिरहने के नीचे रखें सुबह उठकर स्नान ध्यान के पश्चात कपूर का टुकड़ा घर की देहरी इस पर रख कर जला दे और सिंदूर को जल में डालकर सूर्य देव को अर्ग प्रदान करें इस टोटके को निरंतर एक सब्ता करना है लगातार हर रोज एक सब्ते तक करना है इसे जो भी वैचारिक मदवेत थे वहीं परिवार के अंदर कोई भ हतम हो जाएगी नाश हो जाएगी आप ये टोटका करके जरूर देखिएगा आपको बहुत ही जादा खुश भी महसूस होगा खुशी भी महसूस होगी वहीं पर जो भी मदवेत परिवार के अंदर सारे जड़ से हटते नजर आएंगी इसे के साथ मैं आगया दीजे कल फि दफलताओं से भरा हुआ हो आप सबी को नमस्कार शुप कामने धन्यवादेवं जैहिन छुशी अंदर संहार के अंदर संहार के अंदर सारे जड़ से भी महसूस हो उवादेवं पर लो खुशी आप लुश वहीं अंदर से ओलताओं झाल झाल